वेलकम बैक टो माइन नीनूस कीचिन आप सभी को नवराती की हार्दिक शुप कामना हैं मातारणी सभी के लिए खुशियां लेकर आएं तो मैं बनाती हूँ आज एक अच्छे सी डिश ब्रत के लिए और इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है कच्चा आलू और इसको मैंने घिस लिया है और इधर मैंने लिया है कुटू का आठा तो यहाँ पर मैंने कटू कस्तर हुए आलू को एक नूर्टोंगे में शिप्ट कर दिया है और इधर में डाल रहे हैं आद्रा कटी भी थोड़ी सी एक खरी मिर्च और जादा सारा धनिया धनिया का फ्लेवर अच्छ है और इनको उस्करोंगी इनका अलकाता इनको इसमें रोस्क करने के बार इनको बीस हुई तो में यह यूज़ कर सकते हैं हम लोग क्योंकि यह अलग बजार की विशी भी मिर्ची नहीं है इसका हम धर पर ही तयार कर रहे हैं इस मिर्चों को तो हरी मिर्च के जगे आप ऐस मिर्चों ये लाद मिर्च भी ढाल दूगी अमने इसमें लाल मिर्च आद दी हैं वह को चट्पटा सा स्वात आता है और इसके अन्दर में ये डाल रही हूं, दो चम्मस दई जट पट बनकर चिला तयार हो जाएगा ब्रत वाला बहुत कम समय में जल्दी बनाने वाली डिशिद जादे पसंद आती है तो यह जट पट आसा चिला बनकर तयार हो जाएगा और इसी में में डालूगी ब्रत वाला नमक प्रत वाला नमख भी दाल दिया है इसमें ही नीवू का रस्मी एड़ कर रहे होंगे और इसमें ॥ोड इसी काली मिर्च पॉर्डर कि इसको सबको मिक्स कर लेंगे इसमें मैंने इसमें मैंने कोटू का आठा डाल दिया है 3-4 चमद तो आप चाहें तो आप इसमें सिंगाडी का आटा भी डाल सकते और आप डाल सकते हैं यहां पर इस यहां पार से रखना है जादे पतला नहीं करना जैसा कि मैं दिखा रही हूं आपको इस तरह से होना चाहिए जादे पत्ता नहीं करना है इसे तो यहां पर मैंने कैस पर एक पैन रख दिया है और पैन को मैं ग्रीस कर लूँगे ओईल से डिशाते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने प्लिट इसको फैन को घ्रीस कर ग्रीस है ऐल से अब इस तरह से इसको सीखूंगी जैसे कि मैंने तुर भीत रिश फ्ला दिया जैसे हम ड़प्तर से गएंगे तो हम देखते हैं जाँ सबसे पिल्कुल खुल से देखे हैं अपने आप उतर रहा है तो आप इसको हम करेंगे पलट देंगे तो हमारे एक साइड से बिल्कुल अच्छा सा थिककर त्यार हो गया है अब उसी साइड से पर हमें देखना है और फिर इसको भग दो तो चीला बन रहा है और चटनी ना बने तो स्वादी नहीं आएगा तो चलिए बनाते हैं चटनी इसके लिए मैंने यहां पर गया एक डमाटर और लिए खरी मिर्च और लिए धनिया और अध्रफ का छोटा सा पीस अब पीस ती हूँ चटनी तो यहां पर चटनी में मैं थोड़ा सा नीबू भी डाल दूगी नीबू का रस और अब इसकों गीस लेंगे तो चलिए देखते हैं दूसरी साइट से हमारा चीला सिका है कि नहीं तो देखें इतना अच्छा सा गोल्डन ग्राउंड चीला बनकर तयार हो गया है और दूसरी साइट से भी बहुती बढ़िया सिका है यह देखें तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा बनकर तयार है कुटू के आठा और कच्चे आलो से बना हुआ नाश्ता और कि जल्दी बन जाएगा हमें आलू बानी का भी जंजट नहीं है फटा फटा बनकर तयार हो जाता है इसको चट्णी के साफ में आप खाइए और करती हूँ इसकी बलेटि तो कितना टेस्टी सा और बहुत जल्दी बनकर तयार हो गया है ब्रत का हमारा नाश्ता तो ब्रत में आप इस तरह से बनाएगा से बहुत जल्दी बन जाता है जटपट और चट्पटी चट्नी के साथ व्रत की चट्टनी है और ज़िए देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए फिर mission एक और शार आफंच में एक और बाय 2500 आप